दोस्तों, बादाम ऐसे खादे पदार्थ में आता है जिसके सेवन से गरवती महिला को भरपूर पोशन मिलता है इसे गरवती महिला को अपने आहर में जरूर सामिल करना चाहिए तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि बादाम खाने की क्या फायदे होते हैं एक दिन में गरवती महिला को कितने बादाम का सेवन करना चाहिए और आपके होने वाले बच्चे को इससे कौन-कौन से फायदे मिलते हैं तो इसारी बाते जानने के लिए मेरी वीडियो को जरूर देखिए और टक वीडियो को भी ना सकिब किये दोस्तों बादाम बहुत से वीटामिन्स और खनीज़ों से भरपूर होता है बादाम के पोशक्ता को और इसके फायदों के बारे में जान देने से पहले ये जान लेते हैं कि पेगनेंसी के दोरान एक दिन में कितने बादाम महिला को खाने चाहिए दोस्तों पेगनेंसी के दोरान गर्वती महिला को एक मुठी से ज़्यादा बादाम का सेवन नहीं करना चाहिए एक मुठी यानि की साथ से लेके आठ बादाम का सेवन गर्वती महिला को जरूर करना चाहिए लेकिन इसका फायदा उठाने के लिए आपको इने भीगो कर खाना चाहिए ऐसा इसलिए क्योंकि बादाम के भूरे रंग के छिलकी में टैनिन होता है जो पोशक तक्तों के आउशोशन को रोगता है बादाम को पानी में भीगोने से इसका छिलका आसानी से उतर जाता है और भीगा हुआ बादाम पाचन में भी मदद करता है तो गर्वती महिला को रात को भीगे बादाम का सेवन सुबह उठकर जरूर करना चाहिए सुखे बादाम इस दोरान नहीं खाने चाहिए इससे आपकी बाड़ी गरम हो सकती है और आपको कब्ज, त्वचा रोक, अतिधिक पसीना और कई आंत्रिक समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है बादाम में विटामिन E, केल्सियम, ओमेगा 3, फैटी असेट्स, फास्टोरस, आईरन और मेगनिसियम और साथ ही जस्ता, सेलेनियम, तामबा और नियासिन सामिल होता है बादाम में अन्य ड्राइफूट्स के मुकाबले ज्यादा पोशकतता होते हैं इसके फायदों के अगर बात करें तो फॉलिक एसिट की कमी को बादाम दूर करता है बादाम में फॉलिक एसिट होता है जो नवजात शिशों में जन्दोस की घटनाओं को कम करने में मदद करता है ये सस्त कोशिक अवरिदी और उत्तक घठन को उत्तेजित करता है बादम खाने से गर्ब में शिशु को आईरन की भरपूर मात्रा मिलती है और साथ ही बादम खाने से गर्ब में शिशु को एलर्जी नहीं होती है बादम दिमाग तेज करने और संदरे को बढ़ाने में भी काफी मदद करता है तो इस दोरान अगर महिला बादाम का सीवन करती है तो गर्ब में शिशु के मस्तिस्क का विकास बहुत एच्छे तरीके से होता है बादाम मेटाबॉलिक सिस्टम को बढ़ाने में भी मदद करता है जिन महिलाओं में प्रेजनिंसी के दोरन डायबिटीज और मोटा पे जैसी समश्या होने की संभावना बढ़ जाती है उन महिलाओं को बादाम का सीवन शुरू कर देना चाहिए क्योंकि बादाम मेटाबॉलिक रेट को बढ़ा देता है बादाम में मौझद कार्बोहाइडरेट और डायट्रिफेट तनाव, सूजन और रक्त में सुगर की मात्रा को कम करने में मदद करते हैं जो आपके और आपके बच्चे दोनों के लिए फायदे मन्द होता है इससे हिर्दय और मस्तिस्क विकार, मदमेह, कब्ज, स्वचन विकार, खांसी और एनिमेय से भी रहत मिलती है इसके अलावा यदि आप बादाम का सेवन करते हैं तो यह पाचन और मेटाबॉलिस्म को बढ़ाने का भी काम करता है और साथ ही यह आपके बाल, तवचा और दान्तों की देखभाल करने में भी मदद करता है तो आप गर बादाम का सेवन जरूर करें एक जरूरी जनकारी आपसे शेयर करना चाहती हूँ कि प्रिगनेंसी के बाद बच्चों की केर कैसे करें इसके लिए हमारे बीबी केर सेंट्रिक चैनल मॉब इन इडिया को भी सब्सक्राइब कर ले चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है और उपर आई बटन में भी फ्लेश हो रहा है थैंक्स फर वाचिंग दिस वीडियो मिलते हैं इसी तरीके की नेक्स वीडियो में तिल देन स्टेए हैपी स्टेए हैल्दी